ये देखिए, मैंने यहाँ पर 16 फंदे लिए हैं, 13 फंदे पैटर्न के हिसाब से लिए हैं, प्लस तीन फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं। एक फंदा साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए, दो फंदे स्टिच के लिए लिए हैं और नीचे से बेस देने के लिए दो रो उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली हैं। तो आपने जब भी अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को डालना है तो आप तेरह तेरह के मल्टीपल से इसके फंदे लेते हुए जाएंगे, प्लस आप तीन फंदे एक्स्ट्रा रखेंगे तो आपका ये डिज़ाइन अच्छे से सेट हो जाएगा। तो चलिए बनाते हैं। ये इसकी पहली रो है और सीधी साइड है। एज स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा उल्टा बनाया, दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे सीधे, जाई डाली, एक फंदा सीधा, जाई डाली, पांच फंदे सीधे, दो फंदों का एक फंदा। ये तेरह फंदों का पैटर्न है। देखिए दो चार छः आठ दस बारह तेरह। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करते हुए जाएंगे और लास्ट में दो फंदे बचेंगे, एक फंदा उल्टा, एज सीधा बना लेंगे। पहली रॉ कंप्लीट हो गई है। दूसरी रॉ रॉन्ग साइड, इस रॉ में हर बार सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे, जाली वाले फंदे उल्टे बना लेंगे। एक फंदा सीधा, बारह फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, एक फंदा लास्ट में सीधा, एज स्टिच उल्टा। तीसरी रो सीधी साइड, एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, जाई डालेंगे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा उल्टा बनाया, दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डाली, तीन फंदे सीधे, जाई डाली, चार फंदे सीधे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाया। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करते हुए जाएंगे और लास्ट में एक फंदा उल्टा, ए स्टिच सीधा बना लेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो गई है। चौथी रो रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, बारह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, एक फंदा सीधा, ए स्टिच उल्टा। पांचवी रो है और सीधी साइड है, ए स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो फंदे उल्टे, एक, दो, धागा पीछे, छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए, छः फंदे सीधे, जाई डाली, तीन फंदे सीधे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाया। फिर से पैटर्न रिपीट करते हुए जाएंगे और लास्ट में एक फंदा उल्टा एज इट इज सीधा बना लेंगे। तो देखिए पांचवी रो कंप्लीट हो गई है। छठी रो रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बनाएंगे। एक फंदा सीधा, ग्यारह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, एक फंदा सीधा, लास्ट में एक फंदा सीधा, ए स्टिच उल्टा। सातवीं रो सीधी साइड, ए स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा उल्टा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा उल्टा बनाया, दो फंदों का एक फंदा, पांच फंदे सीधे, जाई डाली, एक फंदा सीधा, जाई डाली, दो फंदे सीधे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करते हुए जाएंगे और लास्ट में एक फंदा उल्टा, ए स्टिच सीधा। सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बनाएंगे। एक फंदा सीधा, बारह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। लास्ट में एक फंदा सीधा, स्टिच उल्टा। नौवीं रो सीधी साइड, स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा उल्टा बनाया, दो फंदों का एक फंदा, चार फंदे सीधे, जाई डाली, तीन फंदे सीधे, जाई डाली, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बुना। फिर से पैटर्न रिपीट करते हुए जाएंगे, लास्ट में एक फंदा उल्टा, एज स्टिच सीधा बना लेंगे। तो देखिए नौवीं रो कंप्लीट हो गई है। दसवीं रो सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे करा बना लेंगे, एक फंदा सीधा, बारह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, एक फंदा सीधा, स्टिच उल्टा। अब देखिए ग्यारहवीं रो है और सीधी साइड है, एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, जाई डालेंगे, छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, एक फंदा उल्टा। ये देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा उल्टा बनाया, दो फंदों का एक फंदा, तीन फंदे सीधे, जाई डाली, छः फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करते हुए जाएंगे, लास्ट में एक फंदा उल्टा, एज स्टिच सीधा बना लेंगे। ग्यारहवीं रो कंप्लीट हो गई है। बारहवीं रो सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बनाएंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, ग्यारह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। लास्ट में एक फंदा सीधा, एज स्टिच उल्टा।
तो देखिए बारहवीं रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए first row right side as stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे सीधे, एक दो, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे और लास्ट में एक फंदा उल्टा, एज स्टिच सीधा। तो देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रो से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार हम इसकी वन टू ट्वेल्व रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। ये देखिए, ये देखिए बहुत ही प्रिटी सा पैटर्न है। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, लेडीज़ श्रग में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के sweater में, shawl में, स्टॉल में, बच्चों की frock में एज ए बॉर्डर भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक करना, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं ऐसे ही और नई नई पैटर्न्स के साथ। Till then bye bye friend.